वक्त नूर को भी बेनूर बना देता है वक्त फकीर को भी भुजूर बना देता है और वक्त की कदर करना सीख लेया बंदे क्योंकि वक्त कोईले को भी कोहिनूर बना देता है नमस्कार साथियों मैं राजकुमार आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR स्टडी में आप सभी हजारों बच्चों के डाउट हैं अब मैं इसका एक सेशन चलाने लगा हूं डाउट सेशन अपने डाउट आप कमेंट में कमेंट करोगे बिल्कुल कमेंट में भर दोग्दम पूरा सब आपको हम वीडियो बनाके देंगे जिस पे ज़्यादा दिखता होगी आज कई डाउट है टॉपिक का कौन-कौन पूछा है मैं उनके कुछ बच्चों के नाम लूँगा जैसे कि अनुपम जैसवाल जी इन्होंने पूछा ह हुआ है रामकुमार जी ने पूछा हुआ है प्रबेज आलम पृतिया तो सैल्जा उपाध्याय और नाम है दिनेश कुमार ठीक है अंजनी जैसवान मंजीत सिंग रमेश गुपता सीमा रानी और महेंद्र सिंग यह सब अलग-अलग राज्यों से हैं भारत देश के इनकी बहुत सारे डाउट हैं और मैंने सोचा कि चलो इस पर वीडियो बना देते हैं इनकी बड़ी प्रॉब्लम है कि दसामलों में अगर संख्या है तो उसका वर्गमूल कैसे निकालते हैं जैसा कि मैं कभी लंबी चोड़ी बात नहीं करता हूं चोटी चोटी बाते करता हूं तो अगर मेरे भाई ऐसे वर्गमूल निकालने को इन्हें अगर बोला जाता है 64 यह कहते हैं कि गुरुजी यह इसा होता है आईसा इन्होंने देखा है तो फाइनल में प्लस माइनस 8 होता है यह इनको पता है भाईया यह तो सब ठीक है लेकिन जब दसामलों लग जाता है आइसे समझ था घ्च जायू जाओं गए लीटिन आपको स्क्र really दिखाओं गरे तो दसामलों जब उनका वर्गमूल करेंसे उताइव कि समझेव तक यह कुए भाईया इनका कि आप ने पढ़ा होगा भाग बिदी से वर्गमूल बढ़ा है ना तो दसम्मलों में भी दोनों तरीका लगता है अब यह देखना है कि दसम्मलों किस तरह खा जैसे आपने देखा होगा रहे ना आपने साप देखा है बत कर रहा हूं यह रात का टाइम है तो तीन परसेंट भी सहले होते हैं बाकी लेकिन बदनाम सब परसेंटकों सीधे फार्श होते हैं लेकिन बंदनाम सब lukहते हैं मार दीए जाते हैं अंगा ग्यानता बस है ना परिलाली सबस्कित बाखनी बाद में क्यों कर रहा हूंökद आ इस लिए लेकिन मैं थोड़ा सा सीधा फाधा वाला दिखा दूँ आपको एक आठी देख लो इसको बाद में करूंगा ठीक है जैसे देखो भाई आओ यह बाबू देखो ना जैसे अगर यह सवलवा है ना ऐसे है न यह ऐसे इसका क्या करना है वर्गमूल करना है एची जवर समझ लो यह लगा ना जिन यह वर्गमूल का है अगर यह ऐसे लगा हो था ऐसे यहां पर तीन तो यह घनमूल हो गया समझ रहे हो घनमूल की पहचान है यहां पर तीन लगा होगा जरूर और वर्गमूल में चाहे कुछ लगा हो या ना लगा हो यह ऐसे ऐसे भी लिखा जा सकता है ऐसे भी अगर लिखा रहें तब भी इस सारा समझ लेते हैं कि यह वर्गमूल कह रहा है इस पर दो लिखाया तब भी नहीं लिखाया तब भी इस पर अगर तीन लगात मतलब घनमूल ठीक है जिन समझ लेना आई यह बात करते हैं में पॉइंट की जो काम वाली चीज है भी आओ सबसे पहले का करेंगे इसमें पता है आपको इनको हम 8.1 को ना पॉइंट हटाके 81 अपांट 10 कर देते हैं और वर्गमूल का चिनना इसे लगा देते हैं समझ रहो लेकिन यह जो मैं कोश्चन दे दिया आपको यह थोड़ा सा अलग लेबल का हो गया मतलब वो आसानी से नहीं हल होने वाला है मैं आपको सबसे पहले आस वह आसान वाला नहीं मिलेगा यह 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 ऐसे होता तब बात बनती फिर क्या होता यह दो अंक पर दसामलो था मेरे भाई यहां पर दो जीरो बढ़ता ऐसे ठीक है और यहां पर ध्यान रहे यह जो डंडिया है ना यह डंडिया बढ़ी रहेगी इसे नीचे तक आएगी जिससे आप समझ जाओ इसको लिख लो लिखना चाहो इसका पीडियाप में पीवी आरे स्टेडी के टेली गराम चैनल पर आपको दे दूँगा ठीक है भाईया समझ रहे हो आगे बढ़े जलो आ जाओ फिर इसको जोईन कियो कि नहीं नहीं कियो तो कर लो हटा पर टेली ग सब्सक्राइब लिया चलो लो अगला पेश पर चलो जहां पर दिख रहा है ना सबको एकदम मस्त कोनों दिक्कत नहीं है कोनों कोना चलो मेरे बाबु देखो जैसे अगर इसमें मैं दिया अंडरूट अंडरूट इसमें 0.64 इसका वर्गमुल सभी कर लोगे अराम से कर लो सब्सक्राइब अगर इसको आप ऐसा लिख देते हो ऐसा तो यह गलत है यह गलत काहे को है अगर दूए लोग साथ में लेटे हो ठंडी का महीना है तो कम्मल एकट ही है तो एक लोग और लोग एक लोग को नहीं वड़ाओ तो ना इंसाफी हुई ना अगर दोनों लोग को चाहे थोड़ा थोड़ा गुजा रहा हो टेड़ा होके लेकिन करना पड़ता है तो ऐसे यह भी है इनमें इनको दोनों को अड़ा के रखना है यानि वर्गमुल का चिन इस पर होना चाहिए नीचे वाले पर भी नहीं तो फिर अन्याय हो गया यह यह मनुसान नहीं हुआ कि इनको क्या करेंगे इनको नीचे थोड़ा बढ़ा के ऐसे होना चाहिए यानि इतना मतलब भी नहीं कि बैठाइक पावाद ओलर या मतलब इतना भी कर दोगे तो नहीं ज्यादा सही है लेकिन हाँ यह यह बीच वालाइन यहां तक तो आना चाहिए बस यह बहुत जरूर इससाइं पढ़ाता नहीं हूं तो कहते हों शीखाता हूं पढ़ाता नहीं ठीक है चलवाओ देखो देखो देखो-देखो-देखो-देखो-देखो एक लाइट नीचे फ्रहना चाहिए मैं परशाई आ रही ना आने दो तो 64 का वर्गमूल आप सबको पता है 8 होगा ना और 100 का कितना होगा 10 इस तरह से मेरे भाईया मेरे बच्चा इसका आंसर 0.8 होगा है ना सही लिखाओं की नहीं बताओ किसी को कोई confusion नहीं न अब चलो बढ़का वाला सवाल कर लेते हैं यह बढ़का इधरा इसको लिख लो बढ़का वाला सवाल देखो यह बढ़का वाला था अब मैं इसको हल करके दिखाऊंगा आप 5.21 ठीक है याद रख लो 5.21 चलो नए पेज पर चलूं क्या इसी में कर लो इसको मिटाई देता हूं छोटास तो है 5.21 ठीक है ना राजा चलो question नंबर 3 डाल दो क्योंकि मैं एक मिटा चुका हूं 5.21 इसका क्या करना है वर्गमूल निकालना है विधिया कौन सी है भाग विधी से ठीक है भाईया चलो आओ सबसे पहले क्या करेंगे पता है आपको नहीं पता है इसका भाग विधी से वर्गमूल करेंगे वर्गमूले तो निकालना है भाग विधिया लगाएंगे जो सबसे पहले साथियों इनको इस लाइन के नीचे लिखते हैं 5.21 और इसका वर्गमूल अगर आप देखो तो तीन अंक तक निकालना है दस हमलों के तीन अंक तक इसका मतलब जानते हो इसका मतलब यह है कि अगर इसका आंसर ऐसे आरा 1.21 तो 5 हम यहां तक लिखेंगे दस हमलो सिलब्ल नहीं बिल्कुल यह बिल्कुल लेना विंदास चलो यह क्या करना निकालना है हुआ है जोड़ा बनता ऐ त संब्सक्तर के लिए पीछे से इसके तीन जोड़े बना यह नहीं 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 паль्imai मेरा जोड़ा भगवान आपको तो बताया ही होगा चलो देखो जोड़ा इनका एक जोड़ा तो बन overflowma आपक्र से जोड़ा बन गया यह दो क्योंकि दस हमदों के बात 3 अंक तक बोला गया था उसमें पास मैं इनका यह दो 3 जोड़ा बना दिक अरो तो दो से दो थोड़ा यहां पर आपको यह वालत को थोड़ा दो और यहां दिमाग लगा लिए नहीं फूरों बीनल दिमाग की आने वाला यह चलो तो दिमाग लगा लिए न आओं यह पांच हैं तो हम ऐसा कुछ करें किसी संख्या करें कि पांच हो जाए या पांच से ज्यादा हो जाए चलो ट्राइए करो देखो कर लोगे पका चलो पांच हो जाए तो हम यह काम कर सकते हैं दो कवर्ग क्यों दो कवर्ग चार हो जाएगा पांच से ज्यादा नहों उससे कम रहेगा थोड़ा चलेगा तो दो कर सकते हैं यह यहां पर आया था उसको ऊपर भी लिखते है नहीं लिखेंगे इनको घटा आते हैं एक आएगा इनको जोडते हैं एक बात और ध्यान कोड़ के लिखना हमें सा यह चार आएगा इधर बीच में जगा छोड़ा साइड ठीक अब आगला इस्टेप भाईया दसंबलों के बाई साइड जो था लेफ्ट साइड था खतम हो गया सूखा मार गया अब दसंबलों के दाहिनी साइड वाली गिंतियों का काम है हमें ठीक ह इधर साइड का इधर से हम क्या करेंगे एक ही पेयर यहां उतारेंगे टूवन वाला एग यह ठीक हमने से हट जाओंगा लिखने के बाद देख लेना भी सबर रखो पहले समझ लो लिखो मत कोई ठीक है समझ लो लिखो मत कोई छापो मत जिंदगी छप जाएगी अगर जोड़ा मैंने दसंभलों के उसकर का उता था घंगा उस पार का साध्य मेरा उससफार मिलने को अंदर से वह करार नहीं दृण से उसपार मतलब यह दशामलों के आर वाला थे यहां पर दसंभल के लगा हो गए क्योच्छे जए नीत फीन बार जाएगा तो चो 4 चार का भाग 12 में कितनी बार इंब जाएगा तीण बार अगर हमने सोच लिया तो कैसे होगा पता है यहां पर कुछ अलग कहा pricing की enee इा गार मैंने 3 बार सोचा और यहां पर 3 लिखेंगे यहां पर क्या करेंगे थिन लिखेंगे एक मिन्नाट्रे दईर्कज भईया है यह कड़गा अ कि तीन लुझे करेंगे नटल बनेगा यहां यह ज मझत बार गया तो नीचे उपर इसे बनता है अब इनका कुड़ा करेंगे तरिक कर्नों और यह तो आट ये बरदाफ नहीं है तो हाथी के उपर फाहर गर पड़ा मतलब कहते हैं चूहे को उपर हाथी चड़गया ऐसा हो गया तो अब एक काम करो जब यह तीन बार नहीं गया तो दो बार तो पक्का जाएगा 100% है ना जाएगा ना दो बार पक्का जाएगा चलो तो दो बार ले जाओ यह को दो दूना चार और दूचव का 8 84 दो बार अगर आप ले गए तो उपर भी दो ले जाओ ठीक है भाईया ठीक है राजा कोई दिक्कत नहीं चलो अब इनको जोड़ो इधर साइड में यहाँ प यह बचा है 11 11 में से 8 गया 3 अब यह बचा नीचे क्या 37 इसमें कोई डाउट नहीं किसी को नहीं न उपर से उतालो डबल 0 ठीक है मेरे भाई आगे बढ़ूं कोई दिक्कत नहीं किसी को चलो अब देखो यह 37 हो गया यह 44 हो गया अब यह भाग लगभग कितनी बार जाएग चार कभाग 37 में चार नमाई छतिफ न नौ बार लगभग जा रहा है लेकिन अगर मैं नौ बार ले जाओंगो ज्यादा हो जाएगा मुझे पता है जैसे यहां पर अभी ट्राई किया था तो हम इसको आठ बार ले जाएंगे पक्का आठ बार चला जाएगा यह अभ्यास क 64 आठ ठाई 64 का चार हाफिल है अच्छे आठ चोग 32 छे अंड़ीस का आठ हाफिल तीन आठ चोग 32 तीन 35 ठीक है भाईया कौनो डाउट नहीं किसी को इनको घटालो 116 लगभग आएगा यह 10 में से 4 गया 6 9 में से 8 गया एक इस में से उधार गया था 6 6 में से 5 गया एक इनको पर भी आठ जाना चाहिए अब हमें सिर्फ एक बार ले जाना है क्योंकि दस हमलों के तीन एंग तक ले जाना था और हमारा जोड़वा भी एक कट बचा है देखो यह कैसी यह उतर गया था एक ही बचा है ठीक है भया ठीक है बाबू अब कितनी बार जाएगा जानते हो सिर दो दूना चार और दो छंग बारक दो हासी लेक दो पंचे दस एक ग्यारा हासी लेक दूचो का ठेक नो भाग ली जाके देख लो दो बार गया है बस हमारा आंसर आ गया फाइनल में 2.282 यह आंसर है दस हमलों के तीन अंक तक इनको घटाए लो फिर देख लो 24.76 लगबग आएगा 24.76 आएगा ठीक है इनको जोड़ो या ना जोड़ो कोई फरक नहीं पड़ता आप यह था आपका क्या ऐसा कोश्चन था जिसमें थोड़ा था बुद्धी लगनी थी बात समझ में आई कमेंट करके बताओ इस तरह कि बहुत से सवाल बच्चों ने पूछा इन पर मैं और वीडियो बनाऊंगा आप कमेंट करो आपका क्या डाउट है यह तो मैं उन 15-18 बच्चों का डाउट बताया जो पूछे थे आप अपना डाउट कमेंट में लिखो ठीक है नहीं लिख प पूरी क्लास मिल जाएगी इन क्लास की सारी रिकॉर्डिंग क्लास पीवीर स्टेडी के दूफरे चैनल राजकुमार यादो सर्मयत पर मिल जाएगी यह चैनल याद रखना ठीक है भाबू आगे बढ़े तो वैसे बहुंच जाएंधा का वीडियो घंट शेयर बढ़या रीघ। पूरी इसके अगे बात करें एंगे अगले वीडियो में इस वीडियो में बहुत बहुत flewm खवगा?